हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप Phuket के अंदर स्कूटी रेंट कर सकते हैं या फिर ट्रांसपोर्ट के और क्या-क्या ज़रिए हैं। तो Phuket काफ़ी हद तक गोवा जैसी वाइब देता है और यहाँ पे स्कूटी से घूमना काफ़ी कूल सा लगता है और काफ़ी ईजी भी है, क्योंकि अगर आप पब्लिक ट्रांसपोर्ट का वेट करोगे तो काफ़ी वेट करना पड़ेगा और Phuket में बहुत ही कम ऑप्शन है पब्लिक ट्रांसपोर्ट के। तो जो स्कूटी रेंट है वो सबसे बेस्ट ऑप्शन हो जाता है Phuket घूमने के लिए। तो सबसे पहले जान लेते हैं कि क्या रूल्स हैं Phuket में स्कूटी रेंट करने के लिए। तो सबसे पहला जो रूल है वो है कि आपके पास इंटरनेशनल ड्राइविंग Licence होना चाहिए। अगर आपके पास वो नहीं है तो आपको पुलिस पकड़ सकती है और आपका टिकट काट सकती है। यहाँ पे टिकट नहीं काटते हैं, यहाँ पे बेसिकली आपसे थोड़ी ब्राइब लेंगे और आपको छोड़ देंगे। इसके अलावा जब आप शॉप पे जाओगे तो वो आपसे किसी टाइप का कोई भी इंटरनेशनल Licence नहीं मांगेंगे। स्कूटी रेंट करने के लिए आपको टू टाइप के डॉक्यूमेंट की ज़रूरत है। सबसे पहला डॉक्यूमेंट आपका passport. कुछ स्कूटी रेंट वाले आपका passport लेंगे और उसके बदले आपको स्कूटी रेंट कर देंगे। इसके अलावा आपसे किसी टाइप का कोई भी चार्ज नहीं लिया जाएगा। लेकिन क्योंकि passport एक बहुत ही इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है और अगर आप अपना passport उस स्कूटी रेंट वाले को नहीं देना चाहते तो इस केस में आपको स्कूटी रेंट वाले को 3000 thai bhat एडवांस में देने होंगे और वो आपके एक passport की फ़ोटो खींच के रख लेगा और आपको आराम से स्कूटी रेंट पे मिल जाएगी। स्कूटी रेंट करने से पहले उस स्कूटी की वीडियो बनाना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि यहाँ पे बहुत टाइप के स्कैम चलते हैं जिससे कि आपको बोल देंगे कि आपकी स्कूटी है वो आपने ख़राब कर दी, इस वजह से जो आपने 3000 thai bhat यहाँ पे पे किए थे वो आपके ऐसे ही चले जाएंगे। क्योंकि जो 3000 thai bhat उन्होंने आपसे लिए हैं वो एक टाइप की security money है। तो जब आप स्कूटी वापस लौटाएंगे तो वो आपको security money वापस दे देंगे। बात करें प्राइसिंग की तो स्कूटी रेंट के लिए आपको बेसिकली तीन प्राइस पे करने होते हैं। जो सबसे नॉर्मल स्कूटी है, जो सबसे लो लेवल की, मतलब 90 से 120 सीसी के बीच ही कुछ स्कूटी होगी, वो दिखने में साइकिल की तरह बड़े बड़े से टायर्स होते हैं जिसके, ये स्कूटी आपको मिल जाएगी 150 thai bhat के अंदर। इसके अलावा दो ऑप्शन और है, थोड़ी सी बड़ी और अपग्रेडेड स्कूटी है वो आपको 200 से 250 थाई में मिल जाएगी। इसके अलावा जो लास्ट ऑप्शन है वो 300 thai bhat के अंदर आपको आराम से मिल जाएगा। बाकी अगर आपके पास इंटरनेशनल Licence नहीं है, आप सारे रूल फॉलो करते हैं, तो आपको पहली बात तो कोई रोकेगा नहीं। और दूसरी बात, अगर आपसे इंटरनेशनल Licence मांगते हैं तो आप अपना इंडिया का Licence बता सकते हैं और बोल सकते हैं कि यही इंटरनेशनल Licence है, क्योंकि यहाँ के पुलिस वालों को बहुत बार बहुत चीज़ें समझ में नहीं आती। लेकिन अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं तो आप इस टाइप से रिस्क लेके जा सकते हैं और पुलिस वाले तब तक आपको नहीं पकड़ेंगे तब तक आपने हेलमेट लगाया और सारे रूल फॉलो कर रहे हो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है Phuket के रिगार्डिंग, बैंकॉक के रिगार्डिंग या थाईलैंड के रिगार्डिंग, तो आप कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।